नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर मीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे की फॉरडापा 10 टैबलेट का उप्योग किन कंडीशन्स ने किया जाता है, फॉरडापा 10 टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और फॉरडापा टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे की फॉरडापा टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, फॉरडापा एक ग्रैंड नेम है, फॉरडापा टैबलेट के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन डैपागलिफलोजिन 10 mg होता है, फॉरडापा टैबलेट का उप्योग हार्ट फेलियर के इलाज में और टाइप 2 डाइबिटीज में बलड शुगर के लेवल को नियंतरन में करने के लिए किया जाता है, फॉरडापा टैबलेट शरीर में बलड शुगर के लेवल को कम करती है, शरीर में शुगर के लेवल को नियंतरन में रखना बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि लंबे समय तक शुगर लेवल ज्यादा रहने की वज़ह से किड्नी डैमेज हो सकती ह आखों की देखने की दृष्टी कम हो सकती है, और शरीर की नसे डैमेज हो सकती है, इसलिए शरीर में शुगर के लेवल को नियंतरन में रखना बहुत ही ज़रूरी होता है, खाना खाने के दो घंते बाद एक नोर्मल व्यक्ति का बलड शुगर लेवल 140 से कम होता है, खाना परी डाइबिटिक स्टेज पर शुगर लेवल को बिना दवाओं की मदद से नियंतरन में किया जा सकता है, परी डाइबिटिक स्टेज पर शुगर लेवल को नियंतरन में किया जा सकता है, यदि किसी व्यक्ति का बलड शुगर लेवल 200 से ज्यादा है, तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ति को डाइबिटीज की समस्या है इसके अलावा किड्नी की बीमारी से पीडित व्यक्तियों को भी डॉक्तर फॉरडापा टैबलेट को लेने की सला दे सकता है फॉरडापा टैबलेट किड्नी की बीमारी को ज्यादा गंभीर होने से रोकती है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में फ़ोर डापा टैबलेट की वज़े से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में फॉरड आपा टैबलेट की वजह से कुछ side effects हो सकते हैं जैसे जुकाम होना, कमर में दर्ध होना, पेशाब अधिक आना, उल्टी आने का मन होना, पेशाब में इनफेक्शन होना, पेशाब करते समय दर्ध होना, गली या फेफडों में इनफेक्शन होना, कब्स होना और शरीर के जोडों वा मासपेशियों में दर्ध होना आधी टैबलेट की वज़े से हो सकते हैं। इसके अलावा फॉरडापा टैबलेट की वज़े से महिलाओं वो पुरुषों के प्राइविट पार्ट में इंफेक्शन होने का भी जोखिम अधिक हो जाता है। फॉरडापा टैबलेट को शुगर कम करने की अन्य दवाओं के साथ लेने से शरीर का बलड शुगर लेवल बहुत ज्यादा कम भी हो सकता है। अब हम डिसकस करेंगे की 4डापा टैबलेट को कैसे लेना रिक्मेंडेड होता है 4डापा टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है 4डापा टैबलेट को हर रोज एक निर्धारित समय पर लेना चाहिए आम तोर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्टर ब्लड शुगर को नियंत्रन में करने के लिए शुरुआत में फॉरडापा 5MG टैबलेट को दिन में एक बार और सुबह के समय लेने की सलाह देते हैं. और बाद में जरूरत पढ़ने पर डॉक्टर डोज को बढ़ा कर फॉरडापा 10MG टैबलेट को भी दिन में एक बार और सुबह के समय लेने की सलाह दे सकते हैं. हार्ट फेलियर और किड्नी की बीमारी के इलाज में डॉक्टर फॉरडापा 10 mg टैबलेट को दिन में एक बार लेने की सलाह देते हैं फॉरडापा टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है इसलिए आपको फॉरडापा टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए अब हम डिसकस करेंगे की फॉरडापा टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए जिन व्यक्तियों का डाइलिसिस का इलाज चल रहा है ऐसे व्यक्तियों के लिए फॉरडापा टैबलेट का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं होता है शुगर को अच्छी तरह से नियंत्रण में करने के लिए आपको फॉरडापा टैबलेट के साथ साथ रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए चिंता वतनाव से बचना चाहिए परियाप मात्रा में नींद लेनी चाहिए और यदि आपके शरीर का वजन ज्यादा है तो वजन को कम करना चाहिए टाइप वान डाइबिटीज होने पर, कोई सरजरी होने पर, डाइबिटिक कोमा होने पर और डाइबिटिक कीतोसिस होने पर फॉरडापा टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है ब्लड शुगर बहुत ज्यादा कम होने से बचने के लिए आपको फॉरडापा टैबलेट को लेने के बाद खाने को स्किप नहीं करना चाहिए और आपको फॉरडापा टैबलेट को लेने के बाद आपको अपने रेगुलर शेडियूल पर खाने का सेवन करना चाहिए प्रेग्मेंट महिलाओं में ब्लड शुगर के लेविल को नियंतरन में करने के लिए इंसुलिन को ही सबसे सुरक्षित माना गया है प्रेग्मेंट महिलाओं और स्तंपान करा रही महिलाओं के लिए फॉरड आपा टैबलेट का सेवन करना सुरक्षित वर रेक्मेंडेड नहीं है विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका फॉरड आपा टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं